नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णाकांत आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग लेकर आए हैं बिहार बोर्ड क्लास टेंथ का गोधूली, जो आपके एग्जाम में यदि आप यहाँ पे 10 से 12 मिनट 10 से 12 मिनट हम लोग को देते हो तो हम आपको लेखक के नाम लेखक के नाम और वो निबंध है या कहानी है ए टू जेड आपके मुंह पर होगा और यहाँ से आप 10 से 11 नंबर आसानी से ला सकते हो। तो पूरे वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे इस चैनल को नए आए हैं तो प्लीज चैनल को आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं नेक्स्ट स्लाइड से। ये हमारा स्लाइड है बिहार बोर्ड टेंथ। हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं, क्या है यहाँ से लेखक के आपको गद्य खंड का लेखक के नाम हम आपको याद करवा देंगे कहानी के साथ। ये नेक्स्ट स्लाइड आ जाइए, हमारा है श्रम विभाजन, श्रम विभाजन और जाति प्रथा। श्रम विभाजन और जाति प्रथा, इसके जो लेखक हैं कौन है, वो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर हैं। ये हमारा क्या है, ये हमारा निबंध है। अब ये श्रम विभाजन और जाति प्रथा याद कैसे करना, ये देखिए यहाँ पर एक भीम, भीम मतलब समझते हैं, भीम ये मोटा तगड़ा आदमी जो है वो क्या है, भीम आदमी है। भीम, भीम का आदमी मोटा तगड़ा, ये इतना श्रम किया, ये इतना श्रम किया, ये इतना श्रम किया कि एक पतला आदमी था, ये एकदम पतला हो गया। ये इतना श्रम किया कि ये एकदम पतला हो गया। ये भीम का आदमी, ये इतना मोटा भीम आदमी, पहले ये साहब की तरह रहता था, ये भीम आदमी, ये इतना श्रम किया कि यह पतला हो गया, ये पतला हो गया। इसलिए ये श्रम विभाजन और जाति प्रथा कौन है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। यहाँ भीम जो आदमी है, भीम का आदमी, मोटा आदमी, इतना ये श्रम किया कि ये पतला हो गया। तो श्रम विभाजन जाति प्रथा भीमराव अंबेडकर। आशा करता हूं कि आपको याद हो गया। ऐसे ऐसे ट्रिक और आगे जो है मजेदार ट्रिक आप लोग के बीच में लाएंगे, पूरी वीडियो को देखते जाइएगा। नेक्स्ट हमारा स्लाइड है vish ke dant. vish ke dant, इसके जो हमारे लेखक हैं वो हमारे हैं नलिन विलोचन शर्मा, नलिन विलोचन शर्मा। अब यहाँ पे देखिए बीस, बीस क्या हुआ, ये बीस जब हमारे शंकर भगवान, यहाँ पे शंकर जी, ये हमारे शंकर भगवान जब ये देखिए विष पी रहे थे, समुद्र मंथन के समय विष पी रहे थे, तो यहाँ पे इनका गला जो हो गया था वो क्या हो गया था, नीला हो गया। तो नीला से आपको याद करना है नलिन, नलिन, नीला से नलिन, तो न, नी, नीला हो गया जब ये हमारे शंकर जी, ये हमारे शंकर जी विष जब पिए थे, विष पिए थे, तो इनका गला जो हो गया था नीला हो गया था। और नीला गला को देखकर जो हमारी पार्वती मैया थी वो क्या हुई, शर्मा गई। वो क्या हो गई, शर्मा गई। तो vish ke dant जो थे वो नलिन विलोचन शर्मा। आपको ये अच्छे से याद हो गया था। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बढ़ते। नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट हमारा है भारत से हम क्या सीखें। इस, इसके जो लेखक हैं वो हमारे हैं मैक्स मूलर। मैक्स मूलर। तो मैक्स मूलर से हम आपको याद करवाते हैं कि ये कैसे हैं, भारत से हम क्या सीखें मैक्स मूलर। तो ये मेरा भारत महान है, भारत देश है, और हम लोग क्या है, भारत के मूल निवासी हैं। भारत के हम लोग क्या हैं, मूल निवासी है। और हम लोग क्या देते हैं, हम लोग टैक्स। हमारी देश कैसे चलती है, हम लोग यहाँ पे टैक्स देते हैं तो हमारी देश चलती है। तो हम लोग क्या है, भारत के मूल निवासी टैक्स देते हैं। टैक्स मतलब मैक्स, मैक्स मूलर, भारत के मूल निवासी हैं तो मैक्स मूलर। तो भारत से हम क्या सीखते हैं, तो मैक्स मूलर की भारत के हम निवासी हैं, तो हम भारत के क्या हैं, मूल निवासी, क्या करते हैं, टैक्स देते हैं। तो टैक्स से यहाँ पे आपको बन जाएगा मैक्स, अब मूल से बना लीजिए मूलर, तो यहाँ पर हो गया आपका मैक्स मूलर। भारत से हम क्या सीखे, तो ये हो गया आपके मैक्स मूलर। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में। हमारा अगला स्लाइड है और ये हमारा क्या है, ये हमारा भाषण है। ये क्या हमारा है, ये हमारा आपको याद करना है भाषण। जब भारत देश में पंद्रह अगस्त सैंतालीस और छब्बीस जनवरी होता है तो हम लोग क्या देते हैं, भाषण देते हैं। तो इसलिए ये हमारा क्या है, भाषण। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा स्लाइड आइए। नेक्स्ट हमारा स्लाइड है कि nakhun kyu badhte hai हजारी प्रसाद द्विवेदी। नाखून क्यों बढ़ते हैं, अभी नाखूनवा मत देखिए आप लोग, नाखून नहीं देखिए। नाखून क्यों बढ़ते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। अब नाखून बढ़ते जाते हैं बड़े बड़े, देखिए यहाँ पर नाखून हो गए हैं, बहुत बड़े बड़े नाखून हो गए हैं, बड़े बड़े। तो हम अपने एज में, हम अपने जीवन काल में कितनी बार इस नेल कटर से नाखून को हजारों बार काटते हैं। इस नेल कटर से हम अपने नाखून को हजारों बार काटते हैं। तो ये नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो हजारों बार काटते हैं, तो नाखून क्यों बढ़ते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी। अब ये ललित नाम का आदमी है, ये ललित क्या करता है, ललित का नाखून जल्दी जल्दी बढ़ जाता है। ललित का नाखून जल्दी जल्दी बढ़ता है तो हजारों बार क्या करता है, वो काटता है। तो ये ललित निबंध है। क्या है, ललित निबंध। हम लोग नेक्स्ट अगला आ जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। छठा।
पांचवा। नेक्स्ट हमारा है ये वाला नागरी लिपि गुणाकर मूले। इसको नागरी लिपि जो है वो गुणाकर मूले के द्वारा लिखा गया है। तो देखिए ये हमारा क्या है, नगर है। अब हम लोग पहले की जमाना में बात करें तो बहुत कम नगर होते थे, बहुत कम गाड़ियां होती थी, बहुत कम नगर होते थे, बहुत कम इस प्रकार की गाड़ियां चलती थी। अब तो घरे घर सबके पास गाड़ियां होती है, बिल्डिंग बड़े बड़े बनने लगे हैं। तो हमारे जो ये नगर है वो दीन दुगनी गुनी, यहाँ पे देखिए दीन गुनी और रात चौगनी, यहाँ पर एक कहावत दीन दुगनी रात चौगनी तरक्की करना। तो हमारे जो नगर हैं वो गुने के रूप में दिन दुगनी रात चौगनी हो रही है। तो यहाँ पे गुना है, तो नगर जो क्या है दिन दुगनी चल रही है, गुनी चल रही है, तो ये हो जाए गुनी कर गुनाकर मूले। और हम लोग क्या है तो नगर के मूल निवासी है, नगर के मूल निवासी हैं। तो यहाँ पर ये क्या है, नगर जो है वो दुगने गुने रफ्तार से, गुने रफ्तार से आगे बढ़ रही है, बड़े हो रही है। जैसे नागरी लिपि गुणाकर मूले, ये हमारा क्या है, ये भी हमारा क्या है, निबंध है। यह गुनी याद के नगर जो है गुनी रफ्तार में, दुगनी गुनी, तो गुणाकर मूले। नेक्स्ट हमारा है, ये हमारा निबंध था। नेक्स्ट हमारा है बहादुर। ये बहुत ही इमोशनल हम आपके टैग लेकर आए हैं, बहादुर। तो हमारे जो भारत के वो सैनिक होते हैं वो क्या होते हैं, बहादुर हैं। ये हमारे बिपिन रावत सर जी हैं, ये क्या है, ये हमारे बहादुर हैं, ये बहादुर हैं, ये हमारे बिपिन रावत सर जी बहादुर हैं। और ये जो हम बहादुर सैनिक हैं वो हमेशा क्या होते हैं, अमर होते हैं, अमर होते हैं। बहादुर सैनिक जो होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं, अमर होते हैं। तो बहादुर जो है वो अमरकांत। नेक्स्ट, ये जो होते हैं हमेशा अमर होते हैं, अमर। नेक्स्ट स्लाइड हमारा है, ये हमारा क्या है, ये हमारा है जो कहानी है, कहानी है। कहानी आपको आपके पिताजी दादाजी आपको कहानी सुनाते होंगे कि कैसे कारगिल युद्ध हुई, तो उसमें हजारों सैनिक जो थे, हजारों सैनिक भाग लिए, कैसे इंडिया जीता, तो ये सब कहानी आपको सुनाते थे। तो बहादुर क्या है, जो आपका कहानी है। नेक्स्ट हमारा स्लाइड आ जाइए, परंपरा का मूल्यांकन। नेक्स्ट स्लाइड क्या है, परंपरा का मूल्यांकन, परंपरा का मूल्यांकन। तो ये हमारा इनके जो लेखक है राम विलास शर्मा है। तो ये राम जी जो थे, ये परंपरा जो चलती आई, हम लोग की परंपरा चलती आई है राम जी की पूजा करने की। हम लोग की क्या परंपरा है, राम जी की पूजा करने की। राम जी की पूजा करने की परंपरा ये कब से आ रही है, बहुत पहले से चल रही है और इसका कोई मूल्य नहीं है, इसका कोई मूल्य नहीं है। तो ये राम जी की पूजा करने की जो हमारी परंपरा है वो इसका कोई मूल्य नहीं है। तो परंपरा का मूल्यांकन तो रामविलास शर्मा।
जो राम जी की पूजा करने की जो परंपरा है, परंपरा बहुत पहले से चलती आ रही, इसका कोई मूल्य नहीं है। ये भी क्या है, तो ये हमारा क्या है, वो हमारा निबंध है। ये हमारा क्या है, निबंध है। नेक्स्ट स्लाइड आ जाइए। जीत जीत, देखिए जीत जीत मैं निरखत हूं, जीत जीत मैं निरखत हूं पंडित बिरजू महाराज। तो यहाँ पर ये हमारे महाराज से आप कोरिलेट कीजिए, निखरना, निरखत से समझिए निखरना, तो ये निखरना हो गया। कोई भी जो होता है सूर्य के भांति निखरना चाहता है, तो जितने भी पहले जमाने के राजा महाराजा थे, जितने भी पहले जमाने के राजा महाराजा थे, वो क्या चाहते थे, वो निखरना चाहते। ये हमारे शिवाजी महाराज हैं, शिवाजी महाराज वो सूर्य की भांति निखरना चाहते, निरखना चाहते थे सूर्य की भांति। तो पंडित यहाँ से महाराज आप याद कर लीजिए, यहाँ से मैं निरखत, यहाँ से महाराज, यहाँ से निरखत। तो जीत जीत मतलब नित नित, यहाँ से नित नित जो है हमारे शिवाजी महाराज, शिवाजी महाराज नित नित निरख निखरना चाहते थे, निखरना चाहते थे। ये आपका क्या है, वो साक्षात्कार है, इंटरव्यू है। शिवाजी महाराज का, किसी भी महाराज का क्या था, ये हमारा इंटरव्यू है। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट हमारा है आविन्यो। इसका तो नॉर्मल है, यहाँ भी आ, यहाँ भी आ, तो ऐसा कोई है भी नहीं, तो आपको याद कर लेना है कि आविन्यो के कौन है, तो अशोक। आविन्यो के ये हमारे अशोक महाराज हुए, सम्राट अशोक, ये आविन्यो, या ऐसे कि आइए अशोक आइए, हम लोग अशोक को क्या करते हैं, बुलाते हैं, अशोक आविन्यो आइए, या आ से भी अशोक, आ से जैसा आविन्यो आए तो अ वाला ही आएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट स्लाइड हम लोग का है मछली, मछली विनोद कुमार शुक्ल। तो आप वहां पे विनोद खन्ना को पहचानते थे, ये विनोद खन्ना हमारे टीवी के एक्टर हैं, हीरो हैं। तो विनोद खन्ना को क्या था, वो मछली खाना बहुत पसंद है। विनोद खन्ना को तो आप पहचानते ही होंगे। तो ये विनोद खन्ना को क्या है, विनोद खन्ना को मछली खाना बहुत पसंद है। तो मछली जो हो जाएगा विनोद कुमार शुक्ल हो जाएगा। अब मछली क्या है, तो ये भी कहानी है। मछली क्या है, तो मछली कहानी है। ये कहानी आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट, अब देखिए यतीन्द्र, ये नौबत में, नौबत खाने में इबादत, यतीन्द्र मिश्र। यतीन्द्र नौबत, नौबत तो कैसी नौबत आ गई हम लोगों की, नौबत मतलब खराब, बुरा वक्त, नौबत। तो यतीन्द्र नामक आदमी को, यतीन्द्र को मिश्री खा लिया, यतीन्द्र को मिश्र, तो यतीन्द्र जब मिश्री खा लिया तो ऐसी नौबत उसको आ गई मिश्री। मिश्री आप समझते होंगे एक शुगर का, चीनी का भाग होता है जो चढ़ाया जाता है भगवान पे। तो जब यतीन्द्र जो है मिश्री खाया तो इतना उसकी नौबत आ गई, इतना इसका नौबत आ गया, इतना बुरा वक्त आ गया कि ये भाग कर भाग कर इबादत करने चला गया। नौबत में खाने में इबादत कहाँ है? दिल्ली में है। तो यतीन्द्र जब मिश्री खाया तो इसकी ऐसी नौबत आई कि ये भाग कर नमाज पढ़ने के लिए, इबादत करने के लिए चला गया। तो नौबत खाने में इबादत यतीन्द्र मिश्र, ये क्या है? व्यक्ति का चित्र है। ये क्या है आपका? व्यक्ति है, ये चित्र है। इसको याद कर लीजिएगा कि सर बताए थे एक व्यक्ति था, एक चित्र था। ये एक व्यक्ति है, ये देखिए ये एक व्यक्ति है, ये एक चित्र है। नौबत खाने में इदावत यतीन्द्र मिश्र। अब हम लोग का है नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड है शिक्षा और संस्कृति। तो इसके हैं महात्मा गांधी। याद कैसे करना है? महात्मा गांधी जब आए हमारे देश में तो क्या लेकर आए? शिक्षा और संस्कृति लेकर आए, शिक्षा और संस्कृति लेकर आए। तो ये याद कर लीजिए, शिक्षा और संस्कृति महात्मा गांधी, ऐसे याद कर सकते हैं। महात्मा गांधी के दो चेले थे, चेली थी मतलब शिष्या थी। शिष्या क्या थी? एक शिष्या थी शिक्षा, सर बताए, आप याद कर लीजिए सर बताए थे, एक का नाम था शिक्षा और एक का नाम था संस्कृति। तो शिक्षा और संस्कृति जो है वो महात्मा गांधी लिखे हैं। ये क्या है? तो ये हमारा जो है ये हमारा शिक्षा शास्त्र है। ये हमारा क्या है? ये हमारा शिक्षा शास्त्र है। तो आशा करता हूं कि आप तेरह के तेरह याद कर लिए होंगे। इसको शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम काव्य खंड के लेकर आएंगे। तो आज के लिए ही, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।